जी गर्ल्स, ये एक्सरसाइज 3.4 का क्वेश्चन नंबर वन का सिक्स पार्ट है। यहाँ देखिए ये थ्री वैल्यूज़ हैं मल्टीप्लिकेशन डिविजिबल में। इसकी हमारे पास इंडेक्स है इसका थ्री, ठीक है। सबसे पहले हम इसको एक्सपोज करेंगे, उसके बाद जो सबसे पहला इम्पोर्टेंट काम है वो इसके इंडेक्स को एक्सपोनेंट बनाना है। तो चूँकि गर्ल्स ये होल वैल्यूज़ के इर्द गिर्द है तो इसलिए हमने इसको इन सब के साथ एक ही वन बाय थ्री डील करना है। दोनों साइड पे लॉग लिया, लॉग लेने की वजह से एक्सपोनेंट बाहर आ जाएगी। देखिए चूँकि वन बाय थ्री सबका मल्टीपल है इसलिए मैंने नेक्स्ट ब्रैकेट्स डाली हैं। यहाँ आ जाएगा log seven two one four plus log twenty point three seven minus log sixty point eight. Okay girls, आपको पता है कि यहाँ पर हमारे पास दो चीज़ें होती हैं किसी भी लॉग को लेकर, कैरेक्टरिस्टिक और मेंटीसा। तो हम सबसे पहले देखेंगे पॉइंट से पहले एक ज़ीरो है तो मतलब एक डिजिट कम करें तो माइनस वन ही बनता है, तो हमारा कैरेक्टरिस्टिक है माइनस वन। और हम मेंटीसा के लिए सेवेंटी टू को वन और फोर में चेक करेंगे लॉग टेबल में। जी गर्ल्स, हम सेवेंटी वन को सेवेंटी टू को वन और फोर में चेक करेंगे तो eight five seven nine value है और फोर में इसकी वैल्यू टू है तो एट फाइव एट वन बन जाएगा। यहाँ देखिए अब हमने क्या किया है, एक्चुअली इस माइनस को उठा के अलग कर दिया और point eight five eight one को अलग कर दिया। अब हम लेंगे लॉग ट्वेंटी पॉइंट थ्री सेवन का, टू डिजिट्स कम करेंगे तो करेक्टरिस्टिक वन हो जाएगा। अब हम ट्वेंटी को थ्री और सेवन में चेक करें। जी गर्ल्स, यहाँ देखिए ट्वेंटी को थ्री में देखा तो वैल्यू है थ्री ज़ीरो सेवन फाइव और सेवन में इसकी वैल्यू है फिफ्टीन, तो three zero seven five plus fifteen हो जाएगा थ्री ज़ीरो नाइन ज़ीरो। ये रही वैल्यू। अब हमारे पास नेक्स्ट है लॉग सिक्सटी पॉइंट एट, हमारे पास इसका कैरेक्टरिस्टिक होगा वन, ठीक है। मेंटीसा सिक्सटी को एट में चेक करेंगे, इसमें थ्री डिजिट्स हैं तो सिर्फ हम आ, इसको थ्री डिजिट्स में ही चेक करेंगे। सिक्सटी को एट में चेक करेंगे तो वैल्यू है सेवन एट थ्री नाइन। यहाँ देखिए सेवन एट थ्री नाइन। इन सबको एज इट इज़ कैलकुलेटर पर लिखकर आप सॉल्व कर लें तो हमारे पास अंदर ब्रैकेट में बचेगा minus zero point six one six eight. इसको थ्री पे डिवाइड करेंगे तो वैल्यू बचेगी minus zero point two zero five six. अब गर्ल्स ये देखिए बिल्कुल प्रीवियस क्वेश्चन फाइव की तरह है। वहाँ पर हमारे पास वैल्यू अगर माइनस टू थी या माइनस वन थी तो हमने उसे एक बढ़ाकर ऐड और सब्ट्रैक्ट किया था। तो अगर ज़ीरो से बड़ा डिजिट हमारे पास है वन, ठीक है। तो चूंकि मुझे कंडीशन ये बनानी है जैसे माइनस वन पॉइंट फाइव को माइनस वन पॉइंट फाइव को हम लिख सकते हैं minus one plus point five, ठीक है। तो हमने इसको ऐसे बनाने के लिए हमें ये वैल्यू पॉजिटिव चाहिए, तो हमने ये माइनस वन लिया, ये प्लस वन लिया, ताकि एक्चुअली तो इस वैल्यू पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, इन दोनों का सम ज़ीरो होता है। वन में से zero point two zero five six निकाले तो positive point seven nine double four आ गया, और ये माइनस का बार बिल्कुल उसी तरह जैसे माइनस वन पॉइंट फाइव में से माइनस उठा के नीचे ले आते हैं तो इसी तरह हम वापस उसको दे देंगे, तो minus one point seven nine double four है। जी गर्ल्स, अब देखिए लॉग है हमारे पास minus one point seven nine double four, characteristic है माइनस वन, मेंटीसा है इसका point seven nine double four. अब हम एंटी लॉग में सेवन नाइन डबल फोर में चेक करेंगे। जी सेवन नाइन को डबल फोर में चेक करना है। सेवन नाइन का फोर के नीचे वैल्यू है सिक्स डबल टू थ्री और इधर फोर के नीचे वैल्यू है हमारे पास सिक्स। जब हम सिक्स डबल टू थ्री में सिक्स ऐड करेंगे तो सिक्स डबल टू नाइन बन जाएगा। यहाँ देखिए, अब हमारे पास करेक्टरिस्टिक चूँकि माइनस वन है तो एंटी लॉग में शुरू में इसके ज़ीरो लगा देंगे।